हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा। मैं हूँ उमर, आपका स्वागत है मेरी किचन में। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एकदम super tasty yummy cheesy pizza बनाने की रेसिपी। और इस पिज़्ज़ा को मैंने बिना यीस्ट के बनाया है और बिना ओवन के बनाया है और इसका टेस्ट इतना ज़्यादा शानदार है कि कोई नहीं कह सकता कि ये पिज़्ज़ा आपने घर में बनाया है। तो चलिए फिर इस सुपर यम्मी चीज़ी पिज़्ज़ा की रेसिपी को शुरू करते हैं। इसके लिए एक बड़े बर्तन में मैंने यहाँ पे ले लिया है दो कप के जितना मैदा। आप चाहें तो आधा आटा या फिर आधा मैदा भी ले सकते हैं। अब इस तरह से बीच में थोड़ा सा स्पेस बना लेंगे और इसमें डाल देंगे एक कप के जितना दही। दही आपको बहुत ज़्यादा पुराना नहीं लेना है, मतलब खट्टा नहीं लेना, एक से दो दिन पुराना दही होगा तो भी चलेगा। तो अभी मैंने थ्री फोर्थ कप दही डाला है और वन फोर्थ कप मैंने बचा लिया है। अब इसमें डाल देंगे एक चम्मच नमक, एक चम्मच चीनी, डेढ़ चम्मच इसमें हम डाल देंगे बेकिंग पाउडर, ये मैंने बेकिंग पाउडर डाला है, और आधा चम्मच हम इसमें डाल देंगे बेकिंग सोडा। अब इन सारी चीज़ों को पहले दही में अच्छे से मिक्स करेंगे। दही, बेकिंग पाउडर, नमक, चीनी, इन चारों चीज़ों को पहले अच्छे से मिक्स करेंगे और उसके बाद इसी दही के साथ आपको क्या करना है कि इस आटे को लगाना है। इस आटे को लगाने के लिए आपको पानी का यूज़ नहीं करना है, दही से ही हमें ये सारा आटा गूंद लेना है। तो यहाँ पे देखिए पहले मैंने सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है, थोड़ा सा भी ये सूखा लग रहा है तो ये जो बचा हुआ दही है ये भी हम इसी में डाल लेंगे। दो कप मैदा का आटा लगाने में आपको एक कप दही आराम से लग जाएगा। अब सारे दही को अच्छे से मिक्स करेंगे और अगर आपको लगता है कि बहुत ही ज़्यादा ड्राई हो रहा है तो आप एक से दो चम्मच इसमें पानी भी ऐड कर सकते हैं। बस पानी आप इसमें ज़्यादा ना ऐड करें, दही से लगाएंगे तो इसका जो डो है ना बहुत ही सॉफ्ट बनता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सारा आटा एक साथ आ गया है। जब इस तरह से आटा एक साथ आ जाएगा तब यहाँ पे मैंने बटर को मेल्ट करके लिया है। चार से पाँच बड़े चम्मच आपको इसमें बटर डालना है। थोड़ा-थोड़ा मक्खन पिघला हुआ डालेंगे और इसको अच्छे से मसल मसल के नीट करेंगे। आपको इसको चार से पाँच मिनट के लिए अच्छे से मसलना है जब तक कि बिल्कुल चिकना ना हो जाए, परात में या फिर बर्तन में सरफेस पे ये चिपकना बंद ना हो जाए। चार से पाँच बार आपको इस तरह से पटकना भी है। ये देखिए मैं फुल वीडियो दिखा रही हूँ। इस तरह से आप इसको पटकें चार से पाँच बार और अच्छे से इसको नीट करते हुए तब तक मसलते रहें जब तक कि बिल्कुल अच्छे से चिकना ना हो जाए और सरफेस पे चिपकना ना बंद हो जाए। बीच-बीच में आप इसमें इस तरह से बटर लगाते रहें। टोटल आपको यहाँ पे चार से पाँच बड़े चम्मच मक्खन यूज़ करना है। इस तरह से यूज़ करेंगे तो आपका जो डो है वो बहुत ही अच्छा बनेगा और जो पिज़्ज़ा का बेस बनेगा ना वो भी बहुत ही ज़्यादा सुपर सॉफ्ट और एकदम फ्लफ़ी और एकदम स्पॉन्जी बनेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आटा हमारा लग के रेडी हो गया है। मैंने टोटल चार से पाँच बड़े चम्मच इसमें बटर डाला है और आप देख सकते हैं ये आटा एकदम सॉफ्ट लगा है, बिल्कुल लचीला टाइप का आटा लगाना है। देखिए बिल्कुल सॉफ्ट है, हाथ से भी बड़ा करेंगे तो बड़ा हो जाएगा। तो इस तरह से हम इसको एक बर्तन में रख देंगे और ऊपर से थोड़ा सा बटर या फिर ऑयल लगा के इसको ग्रीस कर लेंगे, जिससे कि जब हम इसको फर्मेंटेशन के लिए छोड़ेंगे तो इसकी जो ऊपर की लेयर है वो ड्राई नहीं होगी। तो मैंने थोड़ा सा बटर ही इसके ऊपर लगा दिया है। अब हम इसे ढक के रख देंगे किसी गर्म जगह पे एक घंटे के लिए, जिससे कि एकदम अच्छे से फूल जाए। अगर आप जल्दीबाजी में हैं तो इसको आधे घंटे के लिए तो कम से कम ज़रूर रखें। जब तक ये फर्मेंट हो रहा है हम एक चटनी बना लेते हैं, मतलब पिज़्ज़ा सॉस बना लेते हैं। तो पिज़्ज़ा सॉस बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दो कप पानी गर्म होने के लिए रखा है कढ़ाई में। जब पानी गर्म हो जाएगा तो मैंने यहाँ पे तीन टमाटर लिए हैं, जिसको ऊपर से इसका डंठल हटा के इस तरह से इसमें तीन स्लिट लगा दिए हैं।
जिससे कि इसका जब ये उगल जाएगा तो इसका छिलका आसानी से उतर जाएगा। इसको पानी में डाल देंगे और ढक के रख देंगे पाँच से सात मिनट तक के लिए, जब तक कि टमाटर बिल्कुल अच्छे से गल नहीं जाते हैं। यहाँ पे मैंने सात आठ लहसुन की कलियाँ ली हैं, जिसको एकदम बारीक बारीक काट लिया है। आधी शिमला मिर्च ली है और एक छोटे साइज़ का प्याज लिया है। प्याज और शिमला मिर्च को हम एकदम बारीक बारीक चॉपर में डाल के चॉप कर लेंगे। मैंने प्याज और शिमला मिर्च को भी एकदम बारीक चॉप कर लिया है। यहाँ पे हमारे टमाटर को भी गलाते हुए पाँच से सात मिनट हो गए हैं। टमाटर बिल्कुल अच्छे से गल चुके हैं। तब हम इसको पानी में से निकाल लेंगे और जब ये हल्के गर्म हो तभी इसका छिलका निकाल लेंगे। दो टमाटर को हम मिक्सी में चला के इसकी प्यूरी बना लेंगे जब ये अच्छे से ठंडे हो जाएँगे और एक टमाटर को हमें एकदम बारीक बारीक काट करके ले लेना है, चाहे तो आप चॉपर में चॉप करके भी ले सकते हैं। अब एक पैन ले लेंगे और उसमें डाल देंगे दो से तीन बड़े चम्मच के जितना तेल। मैं यहाँ पे रिफाइंड ऑयल यूज़ कर रही हूँ और जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो इसमें डाल देंगे बारीक कटी हुई लहसुन की कलियाँ और इसे एक मिनट के लिए हाई फ्लेम पे ही हमें भून लेना है। ध्यान रखिए हमें इसको बहुत ज़्यादा कलर चेंज नहीं करना है, बस जैसे ही हल्का सा लहसुन का कच्चापन निकल जाएगा हम इसमें ये एकदम बारीक बारीक कटे हुए प्याज और शिमला मिर्च डाल देंगे। प्याज और शिमला मिर्च को भी हमें एकदम यहाँ पे अच्छे से गला लेना है, जिससे कि प्याज और शिमला मिर्च का कच्चापन बिल्कुल भी ना रहे और प्याज और शिमला मिर्च बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट हो जाएँ और एकदम अच्छे से गल जाएँ। फ्लेम को आपको मीडियम रखना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं प्याज और शिमला मिर्च एकदम अच्छे से गल चुके हैं। प्याज भी गल गया और शिमला मिर्च भी एकदम सॉफ्ट हो चुकी है। तो इसी स्टेज पे एक टमाटर जो हमने फाइनली चॉप करके लिया था बारीक काट के, वो इसमें डाल देंगे और टमाटर को भी एक से दो मिनट तक इसी में भून लेंगे। एक से दो मिनट टमाटर को भूनने के बाद जो दो टमाटर हमने प्यूरी करके रखे थे वो हम इसमें डाल देंगे। टमाटर को मिक्सी में चलाने से पहले आप अच्छे से ठंडा कर लें, उसके बाद इसकी प्यूरी करें। थोड़ा सा पानी मैंने मिक्सी डाल में डाल के इसमें डाल दिया है। नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग और दो चम्मच हम यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च डाल देंगे, जिससे कि हम जो ये पिज़्ज़ा सॉस बना रहे हैं ना उसका कलर बहुत अच्छा आएगा। अब एक बार सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और मीडियम फ्लेम पे हम इसे तब तक पका लेंगे जब तक कि टमाटर इसमें एकदम अच्छे से गल नहीं जाते हैं और इसमें से हल्का हल्का ऑयल सेपरेट होना शुरू नहीं हो जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं साइडों में से ऑयल सेपरेट होना शुरू हो गया है। टमाटर भी बिल्कुल अच्छे से गल चुके हैं और बिल्कुल अच्छे से ये सारा सामान पक गया है। हल्के हल्के स्पैचुला से इस तरह से इसको मैश कर देंगे जिससे भी कोई भी मोटे चंक्स इसमें ना रहे। अब दो टेबल स्पून के जितना हम इसमें टोमेटो केचप डाल देंगे और एक टेबल स्पून के जितना हम इसमें ये ओरिगेनो या फिर पिज़्ज़ा सीजनिंग डाल देंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे और बस एक और मिनट के लिए हम इन सारी चीज़ों को लो फ्लेम पे पका लेंगे। और ये हमारी पिज़्ज़ा सॉस बनके हो गई है रेडी, बिल्कुल तैयार। और आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आ गया है और एकदम ड्राई भी हो गई है। ये जो सॉस है ना, ये स्प्रेडिंग वाली कंसिस्टेंसी में होनी चाहिए, गीला या फ्लोई बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। अगर ये गीला होगा तो पिज़्ज़ा बेस जो होगा आपका वो गीला गीला हो जाएगा। तो इस तरह की कंसिस्टेंसी में आपकी ये जो सॉस है वो होनी चाहिए। तो बस ये हमारी पिज़्ज़ा सॉस बन के रेडी हो गई है। गैस की फ्लेम को बंद करेंगे और इसे इस तरह से एक बोल में निकाल लेंगे ठंडा होने के लिए। और आप कंसिस्टेंसी देख सकते हैं इसी तरह का होना चाहिए, बहुत ज़्यादा पतला आपको इसको नहीं बनाना है। अब पिज़्ज़ा को बेक करने के लिए मैंने यहाँ पे एक भारी तले की कढ़ाई ले ली है। इसमें मैं डाल दूंगी नमक। नमक डालना इसमें ऑप्शनल है, आपके पास है तो डालें, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। मैं ये नमक बहुत बार बेकिंग में यूज़ करती हूँ, इसलिए मेरे पास ये रखा है और मैंने इसलिए ये डाल दिया है। आप चाहें तो ना भी डालें।
अब इसे ढक देंगे और पंद्रह मिनट के लिए इसको प्री हीट होने देंगे। इसमें हम अपना पिज़्ज़ा बनाएँगे। अगर आपके पास कोई भारी तले की कढ़ाई नहीं है तो आप तवे के ऊपर कढ़ाई को रख के भी यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पे हमारे डो को भी फर्मेंट होते हुए एक घंटा हो चुका है। मैंने पूरा एक घंटे के लिए रखा था और अब ये डो बहुत अच्छे से फूल चुका है और बहुत अच्छे से एकदम सॉफ्ट और एकदम फर्मेंट हो गया है। तब हम इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे और कुछ सेकंड के लिए इस तरह से और मसल लेंगे। अब बस हमें इसको बहुत ज़्यादा नहीं मसलना है, पहले ही हमने इसको बहुत अच्छे से एकदम मसल मसल के चिकना किया है। तब हम इसकी लोई काट लेंगे। तो जितने पिज़्ज़ा आपको इसमें बनाने हैं, मैं इसमें एक लार्ज साइज़ का पिज़्ज़ा बना रही हूँ और एक स्मॉल साइज़ का पिज़्ज़ा बना रही हूँ। इसलिए मैंने यहाँ पे एक बड़ी लोई ली है और एक छोटी लोई ली है, क्योंकि जो मेरी पिज़्ज़ा प्लेट है ना वो एक बड़े साइज़ की है और एक मैं घर की प्लेट में बना रही हूँ जो छोटे साइज़ की है। अब हम रोलिंग बोर्ड पे थोड़ा सा मैदा या फिर मक्की का आटा है तो आप वो भी लगा सकते हैं। लगा के इससे पहले इस तरह से हल्का सा हाथ से फैला लेंगे। इतना सॉफ्ट है कि बहुत ही आसानी से ये हाथ से भी फैल जाता है। हल्का सा बेलन चला लेंगे इस पर, इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे। जितनी बड़ी आपकी प्लेट हो उतना ही बड़ा आप इसको बेलें, ज़्यादा बड़ा आप इसको ना बेलें। तो अपनी प्लेट के हिसाब से आप इसको बेल लें। मैं आपको अभी आगे दिखाती हूँ कि जिस ट्रे में प्लेट में मैं इसको बनाने वाली हूँ ना, ये देखिए ये बहुत बड़े साइज़ की है, मतलब लार्ज साइज़ का पिज़्ज़ा इसमें बनता है, इसलिए मैंने बड़ा डो लिया था। अगर आप घर की किसी प्लेट में बना रहे हैं, मतलब कि मैं इसमें बना रही हूँ, आप घर की इस तरह की किसी ट्रे में, प्लेट में, या फिर देखिए इस तरह जो घर में स्टील की प्लेट होती है ना, इसमें बना रहे हैं तो इसमें भी बना सकते हैं आप। आज मैं इन दो में बनाऊंगी, तो आप उसी तरह की प्लेट के साइज़ का अपना डो की चपाती टाइप की बना लें। अब मैं यहाँ पे इसको पहले बटर से ग्रीस कर रही हूँ। आप जिस भी प्लेट में बनाएं उसको पहले बटर से अच्छे से ग्रीस करें, जिससे कि बेक होने के बाद वो प्लेट में से अच्छे से निकल के आ जाए। नहीं तो कई बार क्या होता है कि पिज़्ज़ा जो होता है वो प्लेट में चिपक जाता है। अब ये जो मैंने यहाँ पे मैदा को रोल किया था, इसको मैं इसमें फैला दूँगी। बहुत ज़्यादा आपको इसको पतला नहीं करना है, बस थोड़ा सा इसको फैलाएंगे और किनारे से यहाँ पे इस तरह से दबाते हुए देखिए इस तरह से थोड़ा सा निशान बना देंगे, मतलब कि इसके किनारे बना देंगे। देखिए थोड़ा सा किनारे किनारे इस तरह से बनाएंगे, जिससे कि क्या होगा कि थोड़े से किनारे हैं ना वो अलग-अलग दिखेंगे। इस तरह से देखिए जैसे पिज़्ज़ा में होता है ना, इस तरह से फिंगर से बना देंगे। अब फ्रेंड्स मैं आपको बताती हूँ कि मेरे से यहाँ पे क्या गलती हो गई थी। मैंने क्या किया कि डो को फैलाने के बाद डायरेक्ट ही ये पिज़्ज़ा सॉस लगा दिया। मैं इसको प्रिक करना भूल गई थी। आप इसको प्रिक ज़रूर कर लें किसी कांटे या फोक की हेल्प से, नहीं तो ये काम बहुत ज़रूरी होता है, नहीं तो आपका ना पिज़्ज़ा एकदम बेकार हो जाएगा, वो एकदम पूड़ी की तरह फूल जाएगा। तो मैंने यहाँ पे जब अपना दूसरा पिज़्ज़ा बनाया था ना, तब मुझे याद आया था कि मुझे इसको प्रिक करना है, तो मैंने पूरी टॉपिंग वगैरह सब लगा दी थी, उसके बाद मैंने इसको प्रिक किया था। आप इसको पिज़्ज़ा सॉस लगाने से पहले ही प्रिक कर लें। मैंने पिज़्ज़ा सॉस लगा दिया है और मोज़रेला चीज़ लगा दिया है इसके ऊपर। अब यहाँ पे मैंने कुछ सब्जियाँ ले ली हैं, तीनों कलर की बेल पेपर्स, मतलब लाल, पीली, हरी शिमला मिर्च, प्याज और मैंने स्वीट कॉर्न लिए हैं। आप चाहें तो अपनी पसंद की कोई भी सब्ज़ी या फिर टॉपिंग्स इस पे लगा सकते हैं। आप चाहें तो ब्रोकली लगा सकते हैं, मशरूम्स लगा सकते हैं, ऑलिव्स लगा सकते हैं, बेबी कॉर्न लगा सकते हैं, आप इस पे हैलापीनो लगा सकते हैं। तो जो भी आपको पसंद हो सब्ज़ी, आपके बच्चों को, फैमिली को पसंद हो, आप उस तरह से इस पिज़्ज़ा को डेकोरेट कर सकते हैं। ये टोटली ऑप्शनल है। तो मेरे पास ये कुछ सब्जियां पड़ी थी आज, मैंने वही यूज़ कर ली है। घर में जो भी सब्ज़ी हो ना, आप इसे सिर्फ प्याज टमाटर से भी बना सकते हैं।
सारी सब्जियाँ लगाने के बाद मैं ऊपर से एक पिज़्ज़ा क्यूब लगा रही हूँ। ये देखिए इस तरह से पिज़्ज़ा क्यूब्स जो मिलती हैं उसको कद्दूकस करके डाल देंगे। आप चाहें तो ऊपर से भी थोड़ी सी मोज़रेला चीज़ ही इसके ऊपर डाल सकते हैं। लास्ट में हम क्या करेंगे, जो क्रस्ट है, किनारा है, उस पर दूध लगा देंगे या फिर दूध लगाने की जगह आप बटर भी लगा सकते हैं। इससे क्या होगा कि क्रस्ट का जो कलर होता है वो बहुत अच्छा आता है और ये एकदम सॉफ्ट और एकदम मॉइस्ट रहता है। तो ये हमारा पिज़्ज़ा जो हो गया बन के रेडी हो चुका है। इसी तरह से मैंने अपना दूसरा पिज़्ज़ा भी रेडी कर लिया है। ये देखिए स्मॉल पिज़्ज़ा को भी मैंने बना लिया है। इसके ऊपर भी अच्छे से सॉस, टॉपिंग्स, चीज़ वगैरह मैंने सब कुछ लगा दिया है और इसको भी मैं कढ़ाई में ही बेक करूँगी। तो आप चाहें तो इसे ओवन में भी बेक कर सकते हैं, लेकिन आज हम इसे कढ़ाई में बना रहे हैं। तो यहाँ पे जो कढ़ाई है हमारी वो भी बिल्कुल अच्छे से प्रीहीट हो चुकी है। तो अब हम इसमें पिज़्ज़ा की प्लेट रख देंगे। मेरी पिज़्ज़ा की प्लेट इसमें काफ़ी ऊपर तक सेट हो रही है, इसलिए मैंने नीचे कोई स्टैंड नहीं रखा है। अगर आप छोटी प्लेट ले रहे हैं तो कोई कटोरी या फिर स्टैंड रख दें, जिससे कि एक डेढ़ इंच का गैप बन जाए। अब हम इसे जल्दी से कवर कर देंगे और इसको 15 से 20 मिनट के लिए बेक होने देंगे मीडियम फ्लेम पे। मैंने इसके ऊपर इस तरह से भारी बर्तन रख दिया है कोई, जिससे कि बिल्कुल भी हीट बाहर ना निकले और हमारी जो कढ़ाई है वो बिल्कुल ओवन का काम करे। यहाँ पे मैं अपना छोटा वाला पिज़्ज़ा भी बना रही हूँ। तो छोटा पिज़्ज़ा बनाने के लिए मैंने छोटी कढ़ाई को प्रीहीट कर लिया है और इसके अंदर एक कटोरी रख दी है और इसके ऊपर मैं अपनी ये प्लेट रख दूंगी। और इसको क्या करेंगे, फिर हम जल्दी से इसको भी कवर कर देंगे। बहुत ज़्यादा देर तक खोल के हमें कढ़ाई को नहीं रखना है। इसको भी मैंने भारी बर्तन से कवर कर दिया है, जिससे कि हीट इसमें से बाहर भी नहीं निकलेगी। और दोनों को मैंने पंद्रह मिनट के लिए बेक कर लिया है। तो यहाँ पे बड़े वाले पिज़्ज़ा को बेक होते हुए बिल्कुल पंद्रह मिनट मतलब अठारह मिनट हुए हैं टोटल। मैंने इसको अठारह मिनट बेक किया है। अठारह मिनट में हमारा ये पिज़्ज़ा बिल्कुल अच्छे से बेक हो चुका है। और जब ये बिल्कुल गर्म है तो इसके ऊपर पिज़्ज़ा सीजनिंग, ऑरिगेनो या फिर चिली फ्लेक्स जो डालना है आप डाल सकते हैं। और इसे हम पैन में से निकाल लेंगे। और आपने देखा कि बिल्कुल आसानी से ये पैन में से निकल गया है। और जब ये बिल्कुल गर्म है तो इसके क्रस्ट पे हम बटर लगा देंगे, मेल्टेड बटर मतलब पिघला हुआ मक्खन लगा देंगे, जिससे कि इसके जो किनारे हैं ना वो एकदम सॉफ्ट बने रहेंगे। आप इसे तुरंत ना खाएं, दो से तीन मिनट तक रुकें, उसके बाद ही इसको खाएं। और यहाँ पे दूसरा पिज़्ज़ा को बेक होते हुए पंद्रह मिनट लगे हैं। छोटा पिज़्ज़ा जो मैंने बनाया था वो पंद्रह मिनट में रेडी हो गया है। इसके ऊपर भी मैं सीजनिंग डाल दूंगी और इसे भी हम पैन में से निकाल लेंगे। और यहाँ पे देखिए स्टील की प्लेट में बनाया हुआ पिज़्ज़ा भी हमारा बिल्कुल भी नहीं चिपका है और बहुत ही आसानी से ये प्लेट में से निकल गया है। ये देख सकते हैं आप, दोनों पिज़्ज़ा हमारे बहुत ही ज़्यादा शानदार बने हैं। अब यहाँ पे पिज़्ज़ा को निकाले हुए पैन में से दो से तीन मिनट हो गए हैं, हल्का सा ही ठंडा हो गया है। दो से तीन मिनट बाद ही आप इसको काटें, ये बहुत ज़्यादा गर्म रहता है, चीज़ भी बहुत ज़्यादा गर्म रहती है। और फ्रेंड्स इसी स्टेज पे मैं आपको याद दिला दूँ कि अगर आपको मेरी ये पिज़्ज़ा की रेसिपी ज़रा भी पसंद आई है ना तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और ये देखिए ये हमारा यम्मी टेस्टी, मेरे बच्चों को ना बिल्कुल भी सब्र नहीं हो रहा है, पिज़्ज़ा देखते ही कौन रुकता है। बस फ़ोटो खींचने के लिए हम मैं दो मिनट के लिए और रुकी हुई और यहाँ पे आपको दिखाने के लिए कि देखिए पिज़्ज़ा कितना ज़्यादा चीज़ी और एकदम सॉफ्ट। और आप इसका बेस देखिए कितना बढ़िया और एकदम मैं पास से दिखा रही हूँ कितनी अच्छी जाली आई है और कितना अच्छे से फूला है ये हमारा बेस, बहुत ही ज़्यादा सुपर टेस्टी सुपर सॉफ्ट। और आप चीज़ भी देख सकते हैं कि बिल्कुल अच्छे से मेल्ट हुई है। तो फ्रेंड्स आप भी एक बार इस तरह से पिज़्ज़ा की रेसिपी को अपने घर में ज़रूर ट्राई करें और ट्राई करने के बाद ये रेसिपी आपको कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएं।